कि अच्छे हो और अच्छे ही रहना गाइज आप देख सकते हो कितने सारे बॉक्सेश है और यह बॉक्सेश में सिर्फ और सिर्फ मॉंस्टर वराइटीज है और कुछ नहीं है सब एक्स्ट्रीम लेवल के फीशे इसके अंदर है आपको पूरे वीडियो में मज़ा आने वाल है हमारों लिए चेक करें कितने बड़े साइज में मॉंस्ट्र जाएं की एक बॉक्स को ऊपन करके देखेंगे आपको दिखाएंगे इसके अंदर क्या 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 मुझसे मुझसे मौंस्य जाए है आपमारा फॉर्स्ट वोक्स देखिए इसके अंदर कौन से- मौन्से मंस् बहुत बड़े बड़े बैंग्स है देखते हैं इसके अंदर मॉंस्चर्स कोन से है तो गाइस आप देख सकते हो स्नेकेड है इसका साइज देखिए यह है स्नेकेड स्कुवाटी अराउंड आठ से नव इंच का साइज है इसमें है पहुत ही ब्यूटिफुल मॉंस्टर यह है पिकॉप पास मोनकिलस थेली भी लीप हो गई है यह साइज है आराउंड एट तो नाइन इंच इस पहुत ही ब्यूटिफुल कलर है इसकेंड बैग है इसके अंदर भी मोनकिलसी है लेकिन साइज देखिए तरह क्या ब्यूटिफुल साइज है आराउंड नाइन तो टेन इंच इस इसको टैंक में कलर आएगा ओवियूस्ली यह स्ट्रेस में है तो टैंक में आपको बहुत अच्छा कलर दिए हम उनको टैंक में आड़ कर देते है चलो फ्रेंट्स इसको एड़ कर देते हमारे पढ़े से यूच मॉन्स्टर टैंक में तो पहला हम टेप्परेचर मैच करने के लिए रख देते है आप क्लोजली देख सते है फीच को हमारा सेकेंड बैग भी इसके अंदर आड़ कर देते है कि अप्छे से टेप्परेचर मैच होने रख दिया इनको अभी फिर इनको धीरे-धीरे छोड़ देंगे ताकि यह हमारे पानी में सेट हो जाए हमारे पास एक स्नेकेड आया और दो बड़े पिकावबास आये अभी देखते है इस सेकेंड बॉक्स में हमारे लिए क्या आज है तो यहाँ पे है चार बड़ी बड़ी प्लिया इसके अंदर है बड़ा सा कोब्रा स्नेकेड जो दास इंच प्लस है बहुत ही ब्यूटिफूल गलार है और सेकेंड में भी कोब्रा यह है वही सेम साइज का है आपको मजा आने वाला है जबी में इसको टैंक में इंट्रोडीस करूंगा बहुत ही बड़ा साइज है बहुत ही यूस साइज है प्रॉपर कंडिशन में है चारो कोब्रा ही है कोब्रा स्नेकेड है सो चलो इनको टेंपरेचर मैच करने रख देते हैं और आपको टैंक में यह ब्यूटिफूल फीच छोड़ के दिखा देते हैं सो फ्रेंड इसना हमने चारो थैलिया कोल दी है और यह पाच्वी थैली है स्टुवाटी की जो हमें हमें फर्स्ट बॉक्स में मिली थी सो इनको इंट्रोडूस करते हैं टैंक में यह स्पेशल इनकी लिए टैंक भरके राता है मैंने तो उनको कवर तो जरूरी है इसलिए यह मैंने स्पेशल टैंक दिया उनको ताकि वह जंप ना करे और विदाउट कवर आप स्नेकेड पाल नहीं सकते यह अरवाना जैसी ही र इन युद्फेश करते हैं हमें काफी वेरश ही रठा हूओ है टेंपरेचर मैच पे लिए तो यह जया रहा है हमारा फॉस्ट मॉंस्टर यह के गभी प्यार्साइज है यह जा रहा है हमारा सेकंड मोंस्टर आगए कि गयो ऑब प्यारा कलर उस ऐसरे कअर्ट तो आपको दो दिन में दिख जाएगा लेकिन फिर भी बहुत ही अच्छा कलर दिखा रहे इतना स्ट्रेस में भी आप देख सकते हो इंदा साइज कलर बहुत ही अच्छे हेल्फ में तो चलिए हम छोड़े हमारे स्नेकड को जो बहुत ही प्यारा मॉंस्टर है यह जा रहा है हमारा फॉस्ट स्नेक हेड यह जा रहा है हमारा स्केड स्नेक हेड जब प्रॉपर विडियो आप तो थोड़ी देर में दिखाते हैं बहुत ही अच्छी पैटर्न है उनके बॉड़ी पे यह है थर्ड फॉर्थ कोब्रा स्नेकड आप कलर देखिए इनका मैं बता नहीं सकता हूं मुझे कितने खुशी हो रही इनको पर्सनली देखके आपको विडियो में इतना अंदाज नहीं आता रहेगा लेकिन एक्छुली यह बहुत जादा अच्छे साइज में है बहुत अच्छे पैटर्न में है और इनका कलर देखेगा दो दिन में कि अग्या को तो हम अप्धी रेलीस कर रहे है को स्नाइकेड टुवाटी को यह थोड़ से ब्लुईश कलर में रहते हैं कर दो हम आता रहे हैं तो फ्रेंड्स आपने देखा ही है हमारे दो बॉक्स में क्या था बड़े बड़े टिक उप्पास बड़े कोबरा शेक एक एक तो देखते हैं थड़ बॉक्स में क्या सपराइजेस है फ्रों से थर्च पक्का BoneBrieneter तो देखते हैं इसे थर बॉक्स में क्या है लेकिनमजे सच बता हूँ बहुत ही बैरी साइज है अ िलिपbird तो इसके अंदर तो और मोस्ट पाच थेलिया है देखते बहुत बड़ी थेलिया भी है और मोस्ट और मैं स्कतर है क्ये हो इसके अदर नाइयप वीश जेसा कुछ दिख रहा है यह शायद से मार्बल नाइफ वीश है जो मां पहली बार देख रहा हूं और यह भी नाइफ फीश ही है यह भी मार्बन नाइफ फीश है यह हमारे चैनल पर फरस्टाइम आ रहा है मेरे शॉक पर फरस्टाइम आ रहा है यहां पर फिर से एक स्नेकेड है स्टुवाटी है ब्लु इस ब्लाक आप देख सकते इसकी स्पाटिंग और एक कोब्रा यह विटा टू टाइगर यह गोलाइट टाइगर की फैमिली है यह विटा टू है इसको बहुत ही प्यारा कलर आता है इसका साइज अराउंड 3.5 तू 4 इंचिस है ज्यादा बड़ा नहीं है लेकिन बहुत ही कॉसली फिश है यह मेरा अक्वरे में फर्स टाइम आई है सो इन्हें वेलकम करते है नेक्स फिश को देते हैं नेक्स फिश कुन से आई है सो यह है लंग फिश मैं आपको इसको छोड़ के दिखा हूंगा लेकिन यह बहुत ही पैरी फिश है आराउंड 7-8 इंचिस का साइज है मार्बल लंग फिश बहुत ही पैरी चीज है चलो बिना कि दिखा देरीकर इनको छोड़ देते हैं एक है भुप है टो फ्रेंड शुरू करते है तो यह हमारा फष्ट मों से जा रहा है यह खिर मार्बल लाइफ फिश इसके पैरटन आपको को दो तिन दिन में दिखेंगे लेकिन यह नॉर्मन नाइफ जैसा नहीं है इसकी फेस बहुत ही डिफ्रेंट है अधर नाइफ फिच से सेकेंड नाइफ फिच को चोड़ जेते हैं साइज देखिए 10-11 इंचिस आराम से अरा थर्ड फिच है बोस्ट अवेटेर्ड लंग फिच मार्बल लंग फिच यह बहुत पैरी चीज है बहुत रेरली मिलती है आपको देखने के लिए यह देखिए उनके स्पॉर्ट्स देखिए बहुत ही प्यारी चीज है आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत है यह रेर मॉंस्टर में आती है बहुत बड़े हो जाते है आप करेंगे अधर शुम्म पैटर में बहुत बीडिफ़ल है झाल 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 तो एक स्ट्वार्टी स्नेकेड हमें मिला था बॉक्स के अंदर तो उसे भी हम स्नेकेड के टांक में रिलीज कर देते हैं इतले स्ट्रेस में भी बहुत अच्छा कलर दिखा रहा है तो फ्रेंट्स हमार लास्ट मॉन्स्टर गोलाइट ताइगर बिटा टू यह को छोड़ देते हैं हम यह हमार एक्वार्य में फस्टार बनाएग बहुत ही प्यारी चीज़ है तो फ्रेंट्स यह था हमारा छोटा सा मॉन्स्टर बेस्ट वीडियो जो हमने तिंग बॉक्स ओपन किये उसके अंदर आपने बहुत ही ज्यादा पाइड में निखा जाएग तो मेरे शॉप में फर्श टाइम आया है जो टाइगर विटाटू है बाद में जो प्री यह साइज में में पास फ्रस्टाम आया यह यह लंग फीश, मार्वल लंग फीश वह भी मैंने फिर्स टाइम देखा है सो आपको ये वीडियो में ये चाइनल पर आपको हमेशा नए नए फीशेज देखने मिलेंगे वही किसे बिटे फीशेज हम लोग रिपीट नहीं करेंगे ये मेरा प्रॉमिस है सो गाइस थैंक यू सो मच फॉर वाचिं दिस वीडियो सी यू नेक्स्ट हमें फॉलो कीजिए फेस्बूक इंस्टाग्राम और प्लीज सब्सक्राइब कीजिए अगर अब तक अपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सो थैंक यू सो मच डू टेक केर सी यू नेक्स वीडियो बाई बाई